हेलो नमस्कार सथ स्रियकाल और आप सभी को मेरा सलाम मैं हूँ अजवल सक्स है ना तो जी हाँ टाइटल तो आपने पढ़ी लिया है आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ मारूती सुजुगी आर्टेका के बारे में जो वैसे तो 21 तारीक को अफिशली मारूती सुजुगी की आर्टेका के बारे में तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ ब्स जयर करिए और प्लस अगर आप जो है इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए क्योंकि मैं जो है लेली आटो मोबाल सेक्टर से रिलेटेड आपको जो भी न्यूस बगरा होती है उनके वारे में वीडियो बनाके अपडेट तो करता ही हूँ प्लस मैं कोशिश करूँगा कि जिस दिन अर्टेगा लॉंच होगी उसी दिन मैं आपको उसका फर्स्ट इंप्रेशन दे सकूँ तो इस वीडियो को जो है लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाएं और इस बेल आइकन को दबाने में भी बिल्कुल ना शर्माएं ताकि जब भी मैं अपलोड करूँ वीडियो आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंक मिल जाए तो जैसा कि मैंने आपको बताया था इस वीडियो में डेने वाले में आपको अइल्टिगा के बारे में तो जैसा कि आपको पता है मारूती सुझूगी होता है ल- 2020 2016 my अधिया थो सबसे पहले बात कर लेते हैं याने कि जबेस फीचर्स को आपको L variant में मिलेंगे, अगर आप base variant लेते हैं तो, तो सबसे पहले तो आपको front grill जो है painted मिलेगा, जैसे कि आपने देखा होगा desire वगरा में front grill हमें painted मिलता है, वैसे ही आपको Altega में भी जो front grill है वो painted मिलेगा, chrome plated वगरा नहीं मिलेगा, अब next बात करें headlamps की बारे में, तो Artica के accessories के उपर, तो यह तो बात हुई, front profile के बारे में और आप बात कर लेते हैं, car की side profile के बारे में, तो side profile में सबसे बहले wheels के बारे में बात करें, तो इसमें आपको 185, 65, R15 याने की 15 inches के steel wheels मिलेंगे, और painted steel wheels मिलेंगे आपको, अगर इसमें brakes के बारे में बात करें, तो front म हमें ventilated disc type brakes मिलेंगे और rear में हमें drum type brakes मिलेंगे अब next बात कर लेते हैं door handles और व्म के बारे में तो यह हमें black down ही मिलेगा यह यह ब्लैक कलर की मिलेंगे तो इसके आपर वेरियंट आते हैं उसमें जो है body color मिलने शुरू हो जाते हैं अगर बेस वेरियंट अगर आप L को तो और इसमें हाँ base variant है तो इसलिए हमें keyless entry feature नहीं मिलेगा तो यह तो बात हुई car की side profile के बारे में और चलिए अब बात कर लेते हैं car की rare profile के बारे में तो rare profile में जो एक काफी अच्छी चीज मुझे लगी वह है इसके redesigned LED tail lamps मिलेंगे आपको base variant से ही जो काफी अच्छी डिजाइनिंग की गई है tail lamps की तो आपको कहीं काफी हता है कि एक luxurious car company है जैसे की Volvo तो Volvo से inspired आपको tail lamps लगेंगे और चलिए अब बात कर लेते हैं next feature के बारे में जो मुझे अच्छा लगा वो है इसके base variant से ही हमें reverse parking assistance के लिए sensors मिलना स्टार्ट हो गाए या rare bumper में तो एक काफी अच्छी बात है कि कुछ basic safety features में अंदर आता है reverse parking sensors वो आपको जो अब हर एक variant से मिलना स्टार्ट हो जाएं क्योंकि यह standard रखे जाएंगे और हाँ इसमें tailgate हमें painted ही मिलेगा तो यह तो बात हुई external profile के बारे में चलिए अब बात कर लेते हैं interiors के बारे में कि अर्टिगा के interiors में हमें क्या क्या मिलेगा तो पहली बात तो पूरा theme चेंज कर दिया गया सबसे पहले बात करेंगे steering के बारे में तो इसमें collapseable steering column मिलेगा और tilt adjustment मिल जाएगा steering में telescopic तो नहीं मिलता क्योंकि वैसे base variant है मगर हाँ tilt adjustment आपको मिल जाएगा अर्टिगा में और बात करें इसमें steering पर हमें कोई भी mounted controls नहीं मिलेंगे क्योंकि music system नहीं आता तो audio video के कोई mounted controls आपको steering wheel पर नहीं मिलेंगे safety feature के बारे में बात करें तो dual airbags आपको जो इसमें मिल जाएगा climate control इसमें manual type climate control मिलेगा और power windows front and rear चारो power windows मिलेंगी जिसमें driver side auto down feature मिल जाएगा आपको power window का तो चलिए अब बात करते हैं sunshade के बारे में तो driver side sunshade पे हमें stat मिल जाएगी card बगएरा रखने के लिए और co driver side जो हमारा sunshade है वो simple मिलेगा और हाँ जो इसका अर्टिका का अगर आप base variant लेंगे तो उसमें सिर्फ आपको एक 12V का charging socket मिलेगा वो भी सिर्फ front row में अब next बात कर लेते हैं कि इसमें जो instrument cluster है instrument cluster इसमें हमें colored TFT MID screen मिलेगी जो काफी information वगेरा शो करेगी जैसे कि driver and co driver के लिए seatbelt alarm और indicator वगेरा आपको instrument cluster में ही शो होगा gear shift indicator मिल जाएगा अगर आप manual transmission variant लेते हैं तो engine coolant temperature भी शो होगा MID screen पे तो MID screen का भी designing अब थोड़ी बहुँ change करी गही है जो पुरानी अर्टिक आची थी उसके comparison में safety features के बारे में बात करें जो सबसे important चीज होती है एक car के अंदर उस पर आजकल कंपनियां काफी ध्यान दे रही है तो safety features जैसे की ABS with EBD, brake assist, dual airbags, reverse parking sensors, speed sensing, auto door locks, speed alert alarm और security blinking टाइप यह सब जो safety features है जो standard मिलेंगे आपको अर्टिका के base variant से ही तो I hope आपको जो L variant है उसमें मैंने सबी features जो भी आपको मिलेंगे वो मैंने अच्छी तरह से explain कर दिये हैं अब next बात करेंगे जो इसका थोड़ upper variant होता है यानि कि आप सब को पता है मारूती का L से उपर आता है V, तो V यानि कि VXI और VDI transmission के बारे में बात करें तो इसमें हमें manual और automatic दोनों transmission options मिल जाएंगे L में सिर्फ आपको manual ही मिलेगा जैसे कि आमें पता ही है मारूती L variant में automatic transmission नहीं देती V और Z इन दोनों में आपको automatic transmission option भी मिल जाएगा अब चलिए features के बारे में बात कर लेते हैं तो features as such front profile में आपको plated मिल जाएगा front grill तो base variant में तो आपको सुर्फ normal painted मिलेगा मगर इसमें आप ए chrome treatment मिल सकता है आपको front grill में next headlamps के बारे में बात करें तो headlamps आपको same मिलेंगे halogen headlamps fog lamps आपको V variant में भी नहीं मिलते तो उसमें आपको wheel covers मिल जाएंगे base variant में wheel covers नहीं आते वो आपको additional लेने पड़ते हैं मगर V variant में मारूती wheel covers देती है आपको और brakes बगरा तो सब सेम यह front में हमें ventilated disc type brakes मिलेंगे और rear में हमें drum type brakes मिलेंगे अब wheels के बाद बात करेंगे हम ORVM की तो इसमें body colored ORVM मिलेंगे और body colored ही door handles मिल जाएंगे और electrically adjustable और retractable ORVM मिलते हैं आपको V variant से ही और इसमें आपको turned integrators भी integrated मिलेंगे ORVM में black down मिल जाएगा B और C pillar तो floating roof design मिल जाएगा आपको तो चलिए अब बात करते हैं car की rare profile के बारे में तो rare profile में आपको chrome related treatment मिल जाएगा boot gate पे और reverse parking assistance के लिए sensors मिल जाएगा तो चलिए अब बात कर लेते हैं car की interiors के बारे में तो बात करेंगे कि interiors में आपको क्या-kया features मिल जाएगे ही होंगे प्लस एक कुछ अडिशनल फीचर्स आपको मिल जाएंगे अगर आप विवेरियंट लेते हैं तो तो सबसे पहला फीचर के बारे में बात करें तो इसमें आपको जो संशेड है वहाँ पर आपको वैनिटी मिल जाएगा और जो सेकेंड रोड जो वहाँ पर आपको आमरेस्ट मिल जाएगा सागेंड पेसिंजर्स के लिए लगेज बोर मil मगार क्लायमेट कंट्रोल आपको अभी मैननुल चैप क्लायमेट कंट्रोल मिलेगा और हैं इसमें आपको partis a बारे मिलती हैं जिसमें TBD, Brake Assist, Electronic Stability Program आपको मिलेगा, जी हाँ, तो आपको V-Variant अगर लेंगे, तो ESP आपको एक additional feature मिलेगा, as compared to जो basic safety features, L-variant में आपको मिल रहे हैं, जैसे कि dual front, airbags वगरा, उसके extra में हमें जो है, electronic stability program मिल जाएगे, जिसको आप on या off कर सकते हैं, hill hold control मिल जाएगा, traction control मिल जाएग मिलता है, चलिए आप बात कर लेते हैं, main जो आपको feature मिलता है, यानि कि music system के बारे में, तो music system में आपको जो Bluetooth, MP3, AUX, USB, AM, FM वगरा जैसे feature support करता है, music system जो आपको V-variant में मिलेगा, और total 4 speakers मिलते हैं आपको, मगर हाँ, इस बार, मारुती ने CD और DVD player हटा लिया है, अपने music system से, तो ये तो बात हुई, value for money variant हम कहा सकते हैं, जिसे उसके बारे में, तो जो मारुती सुदू की अल्टेका का V-variant होता है, वो हमेशे value for money variant ही होता है, तो इसमें आपको मैंने बताया, क्या-क्या features मिलेंगे, तो अब next बात कर लेते हैं, V के ऊपर जो variant आता है, यानि कि Z variant, तो ZXI और ZDI दोनों variants मिलेंगे आपको इसमें, और इसमें भी आपको manual के साथ-साथ, automatic transmission का भी option मिलेगा, और अब बात करते हैं, features के बारे में, जो additional मिलेंगे, आपको अगर आप Z variant लेते हैं, तो Z variant में front grill आपको plated मिलेगी, chrome plated जैसे हैं मैंने आपको बताया, same halogen headlamps मि accessory लगवाने पड़ते हैं, मगर Z variant में आपको मारूती सुदू की जो है fog lamps दे देती है, तो यह तो बात हुई front profile के बारे में, और चलिए अब बात कर लेते हैं, Z की side profile के बारे में, तो side profile में सबसे पहले wheels के बारे में बात करूँ, तो यहाँ पर आपको aluminium finished alloy wheels मिल जाएंगे, तो बाकी जो दो lower variants आते हैं, उसमें आपको steel wheels मिलते हैं, मगर इसमें आपको alloy wheels मिलना start हो जाते हैं, तो जैसा आपने desire में देखा, उसी type के आपको aluminium finished alloy wheels मिलेंगे, और brakes वगरा तो सब same ही है, अब side profile में बात करें, ORVMs और door handles के बारे में, तो इसमें आपको plated door handles मिलेंगे, और electrically adjustable और retractable ORVMs मिलेंगे, black doubt B और C pillar मिलेगा floating roof design के साथ, और इसमें भी आपको keyless entry मिल जाएगी, panic switch के साथ, और reverse parking assistance के लिए sensors मिल जाएंगे आपको rear profile में, तो चलिए अब बात कर लेते हैं, अगर आप Z variant लेंगे, तो इसमें आपको interiors में क्या क्या features मिल जाएंगे, additional as compared to तो अगर आप V variant लेंगे तो Z variant को, तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ, इसमें आपको 3 12 volt के charging socket मिलेंगे, तो शायद मैं आपको बताना बूल गया, जैसा कि L में आपको 1 12 volt का charging socket मिलता है, V variant लेंगे तो 2 12 volt के charging socket मिलते हैं, front and second row passengers के लिए, और अगर आप Z variant लेंगे लेंगे, तो 4 speaker के साथ साथ 2 twitters आपको मिल जाएंगे, अब next feature के बारे में बात करूँ, तो इसमें आपको driver armrest मिल जाएगा, with utility space, और यह adjustable armrest है, तो आप अपने इसाफ से इसको slide कर पाएंगे, अब next feature के बारे में बात करूँ, जो आपको Z variant में मिलेगा, वो है आपको height adjustable seatbelt मिल जाएगी, और हाँ इसमें आपको push start stop button मिल जाता है, और smart की मिलती है आपको, तो engine start stop button मिल जाएगा, आपको अगर आप Z variant लेते हैं, तो और आप बात करेंगे, finally, top of the line variant जो होता है, मारूति सुदू की offer करती है, वो है Z plus variant, तो अगर आप Z plus variant लेंगे, अल्टिका का, तो तो यह सिर्फ आपको manual transmission option में ही मिलेगा, अगर अभी जो है, इसमें automatic transmission आने की कोई उमीद नहीं है, तो ZXI plus और ZDI plus सिर्फ आपको manual transmission option में ही मिलेगा, और आप बात कर लेते हैं, features की जो additional मिलेंगे, आपको as compared to जितने भी मैंने lower variants बताए, तो इसमें आपको leather finishing steering wheel मिल और इसमें आपको जो सबसे बड़ा feature जिसकी वजए से हम कहा सकते हैं कि यह USP रहेगी, वो है इसका music system, तो इसमें आपको maruti Suzuki का smart link display audio video navigation system मिलेगा, जैसे कि आपने desire में देखा ही है, और हाँ इसमें आपको reverse parking camera भी मिल जाएगा, जिसका display आपको सीधा infotainment screen पे display होगा, तो अपने subscriber को जिन्होंने मुझे information मेरे साथ ये share करी, तो कैसे लगी आपको मेरी ये video, नीचे comment section में आप अपनी feedback दे सकते हैं, और हाँ इस channel को subscribe कर लिजे, क्यूंकि मैं 21 तारीक को ही map के लिए मारुजी सुदू की artika का first impression भी लाऊंगा, तो अगर आप उसको miss नहीं करना चा तनाइ, थैंक यू